गुड मॉर्निंग दोस्तों नाके हो चुके थे हम रेडी और जैसे हम गारी में बैठें वहीं से गर्मी का प्रकोब शुरू हो चुका था टीका माथे से बहते हुए नाक तक पहुंच चुका था तो मुझे लगा इस वक्त मुझे बंकर में जाके छुपना चाहिए तो मैं की तरफ पड़ा और इस सफर के बाद मुझे भूग भी लग चुकी थी तो मैंने सोचा कुछ खा लिया जाए और खाना इतना थंडा था कि मैं आपको क्या ही बता हूं इस थंडे खाने को खाके मेरे बोडी का तापमान माइनस 15 डिग्री पहुंच चुका था तो मैंने उस वक्त मुझे एक आदमी दिखा जो मुझे रस्ता बता रहा था उसके बताई हुए रस्ते को फॉलो करते हुए मैं बंकर से जल्दी भार आया और उसी भीड मैं शामिल हो गिया जिसको छोड़के मैं बंकर की तरफ आये था तो दोस्तों इस अध्याय को यहीं पर समाप्त क करते हैं कि अध्याय में कल आप से करेंगे मुलाकात सब तक के लिए धन्यवाद